गोलगप्पे खा लो गोलगप्पे। तो फ्रेंड्स, मम्मी मेरे को मन कर रहा था आज गोलगप्पे खाने का, और मैंने मम्मी, मम्मी कहती कि मैं बना लेती हूँ, बट मेरे को खुद से बना के खाने थे। तो मैंने गोलगप्पे ले लिए और मैंने और मैंने मम्मी को कह दिया कि तेल गरम करने को रख दो, और जैसे ही ये तेल गरम होएगा मैं इसमें तीन तीन चार चार करके गोलगप्पे डालने लग गई। और फिर कुकर में मैं, मम्मी मैंने डाल दिए आलू, मम्मी से पूछ के डाले हैं। और फिर मेरा पैर नहीं आ रहा था तो फिर मैंने चौकी लगा के खड़ी हो गई। तो अब मैंने तीन तीन चार चार गोलगप्पे डालना शुरू कर दिए। और मैंने तो आज गोलगप्पे बनाने की ठान रखी थी, चाहे मेरी, चाहे मैं पहुंचूँ ना कढ़ाई तक, फिर भी मैं गोलगप्पे बना के रहूँगी। मैंने भी गोलगप्पे बनाते बनाते बहुत डांस किया और गोलगप्पों को भी गरम तेल में बहुत डांस करवाया। गोलगप्पों को भी सर्दियों में गरम तेल में नहा के मज़े आ गए और मेरे को भी गोलगप्पे खा के। तो ये मेरे आलू की भी पहली सीटी आ गई थी। तो मैंने सारे गोलगप्पे बना लिए थे और मैंने सारे गोलगप्पे बना तो लिए, और ये इतने, क्योंकि ये इतने बड़े बड़े बने थे ना, तो मेरे मुंह में ही नहीं आए, मेरे को तोड़ तोड़ के खाने पड़े। चलो अब तो मैं चलती हूँ, अब आगे का काम सारा मम्मी का है।
तो फ्रेंड्स, बिटिया ने ना सारे गोलगप्पे बना दिए थे। मैं उसको कह रही थी बच्चा मैं बना दूंगी, मैं बना दूंगी, कहती है नहीं मैं ही बनाऊंगी और सारे के सारे मैं बनाऊंगी और सारे के सारे मैं खाऊंगी। मेरे को ना वैसे थोड़ा डर लग रहा था क्योंकि गैस के पास होती है तो मेरे को डर लगता रहता है। मैं उसके पास ही खड़ी थी, पैर नहीं आ रहे थे उसको, लेकिन नीचे चौकी लगा के खड़ी हो गई। कहती है मैं ही बनाऊंगी, आज तो मेरा तो बनाने का मन है। इधर आलू भी बॉईल हो गए थे तो मैंने सभी आलू को छील लिया था। तो फिर मैंने उसको बोला कि मसाला और पानी तो मैं ही बना के रेडी करूँगी। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है चाट मसाला, साथ में मैंने डाल दिया है काला नमक और ये है भुना हुआ जीरा जो मैं ना मिक्स भून के रखती हूँ पीस के। लस्सी दही वगैरह में आ, मतलब डेली मेरे यहाँ ये यूज होता है, इसलिए मैं ज़्यादा क्वांटिटी में बना के रख देती हूँ। रेड चिल्ली पाउडर और ये नमक। और खटाई के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ नींबू का रस। तो एकदम से लाजवाब ये गोलगप्पे बन के रेडी हो जाते हैं फटाफट वाले। ये ना मार्केट में पैकेट मिलता है, इंस्टेंट वाले गोलगप्पे है। इसके लिए पहले से आपको कोई तैयारी नहीं करनी होती। जैसे हम पापड़ वगैरह फ्राई करते हैं ना, वैसे ही ये फटाफट फ्राई हो जाते हैं। बस थोड़ा सा तेल गरम करो और जल्दी जल्दी से उसमें दो दो तीन तीन डाल के फ्राई कर लो और टेस्ट भी एकदम से क्रंची टेस्टी बन के ये रेडी होते हैं। पानी मैंने पहले ही बना के रेडी कर लिया था। जब वो लगी थी ना किचन में बिटिया, तभी मैंने पानी साथ के साथ बना के रेडी कर लिया था, क्योंकि जब वो किचन में होती है ना तो मैं उसके पास ही खड़ी रहती हूँ, क्योंकि डर लगा रहता है ना कि बच्चा कहीं पे कोई नुकसान ना पहुंचा ले। सारे के सारे गोलगप्पे उसने बना दिए थे। खुश भी इतनी थी कि मैं अकेली खाऊंगी। मैं उसको कहती थी इतने सारे अकेली खा लेगी कि हाँ मैं खा लूँगी, लेकिन ना गोलगप्पे इतने बड़े बड़े थे उसके मुंह में ही नहीं आ रहे थे। बाद में उसने तोड़ तोड़ के गोलगप्पे हाय तो फ्रेंड्स, आपको आज की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और हाँ, आप भी ये गोलगप्पे ना घर पे रख सकते हो, छोटे छोटे पैकेट में आते हैं और जब बच्चों का मन करे तब फटाफट से इन्हें फ्राई करके दे सकते हो। उनके लिए ना आटा गूंथने की ज़रूरत होती है, ना ही कोई पहले से प्रिपरेशन करने की ज़रूरत होती है। तो बाय फ्रेंड्स, मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।